भैया, समाज में लोगों के बीच में मेरी इज्जत किसी कारण खत्म हो गई है। कुछ ऐसा हुआ था जो मैं कहना नहीं चाह रहा, पर अब लोग मेरी इज्जत नहीं करते, कोई मुझे पूछता नहीं, बुरी नजरों से देखते हैं, मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं कैसे अपनी इस publicimage को सुधारूं, इज्जत को पुनः पाऊं, कोई रास्ता बताइए। बिल्कुल रास्ता बताऊंगा, ध्यान से सुनना, अपनाना, आपकी इमेज सुधर जाएगी, इज्जत वापस लौट आएगी। सबसे पहले अपनी इमेज अपने मन में बदलो। दुनिया क्या सोचती है वो सेकेंडरी है, उससे इतना फर्क नहीं पड़ेगा। सबसे पहले खुद का सम्मान करो, खुद को एक नए रूप में देखो, एक नया विजन बनाओ, उस सीन को अपने सपने में देखो, आंखें बंद करके देखो कि अब मैं वैसा इंसान बन गया हूं, वैसा अच्छा जीवन जी रहा हूं, सब मेरी इज्जत कर रहे हैं। एक एक चीज इमेजिन करो, पूरे के पूरे सीन इमेजिन करो। वो अब आपका सच है, जो हुआ वो आपका भूत है। आपको अपने भूत से अपने सच पर चल के जाना है, आपको वहां पे पहुंचना ही है। कैसे पहुंचना है वो आप तय करोगे। पहले खुद को मान लिया कि मैं ये हूं, फिर वहां तक पहुंचना ही पहुंचना है। जो इंसान खुद का सम्मान नहीं कर पाता, चाहे कुछ भी हो गया, अपना सम्मान ही वापस नहीं पा पाता, दुनिया उसका सम्मान कभी नहीं करेगी, क्योंकि वो सर नीचा करके जिएगा, वो हरकतें ही ऐसी करेगा, वो हर समय कॉन्शियस रहेगा, इनसिक्योर रहेगा, वो बदलाव भी नहीं ला पाएगा, मजबूत भी नहीं बन पाएगा, क्योंकि वो खुद को ही कमजोर दृष्टि से देख रहा है। जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है, चाहे बुरी इमेज बन गई, कुछ भी बुरा हो रहा है, हमारा मन विचलित हो जाता है। हम उस बात को मन के अंदर से बाहर लाना चाहते हैं ताकि एक्सप्रेशन हो जाए। होता है ना ऐसा, तलब उठती है ना कि अपनी बात शेयर करो, क्या सही था, क्या गलत था, क्या हुआ, सबको बताऊं, पूछूं, क्या मैं सुधर रहा हूं, क्या मैं अच्छा हो रहा हूं, आपको मैं कैसा लगता हूं। नहीं करना। उस विषय में जो अब मृत है, जो हुआ था, जो खराब था, जिसने इज्जत खो दी आपकी, उसके बारे में आपको कोई भी बात नहीं करनी। जबान पर लगाम लगा लो, टेप चिपका लो मुंह पर उस विषय में। किसी की सिंपैथी भी नहीं लेनी, ना किसी से पूछना अब मैं सुधर गया हूं, कुछ नहीं करना। लोगों के मन को उस बात को भूलने दो। अब कुछ ऐसा हुआ है, एम्बैरेसिंग हुआ है, बेइज्जती वाला काम हुआ है, लोग तो उसका डिस्कशन करेंगे, उसके बारे में बात करेंगे, मजे लेंगे ही, चुटकियां लेंगे ही, आपको छेड़ेंगे ही। लेकिन जब भी वो बात आपके सामने हो, कोई भी रिएक्शन नहीं देना, ना दुख दिखाना, ना खुद को डिफेंड करना, ना घबराकर वहां से चले जाना। आपको बिल्कुल इंडिफरेंट रहना है, थोड़ी सी एक्टिंग करनी है, उनको अपनी बातें कहने दो, हंसने दो, कोई नेगेटिव रिएक्शन मत दो और बात को खत्म हो जाने दो। घबराओ मत कि ये जीवन भर हंसते रहेंगे मुझ पर, मैं नीचा हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये चार पल का शौक है, उन्हें पूरा करने दो, हंसने दो। जब उनको लगेगा कि आपको फर्क ही नहीं पड़ रहा, वो बात धीरे-धीरे कमजोर पड़ती चली जाएगी, एक दिन भूल जाएंगे, फिर किसी और को पकड़ लेंगे। और उस बात को आप ही पकड़े रहोगे, एक साइड से वो खींच रहे हैं, एक साइड से आप खींचोगे, तो ये खेल चलता रहेगा।
और आपने अपना हाथ छोड़ दिया, ढीला कर दिया, वो औंधे मुंह पीछे गिरेंगे, खेल खत्म। समय लगता है, बिल्कुल सख्त बन जाओ उन क्षणों के लिए जब उस विषय पर मजाक हो रहा है। और दोस्तों सबसे जरूरी चीज है, जो भी आपसे गलती हुई, गलत हुआ, जाने में हुआ, अनजाने में हुआ, उसको बिल्कुल भी रिपीट नहीं होने देना, उसको दोहराना नहीं है किसी भी कीमत पर। एक दिन, दो दिन, एक महीना, चार महीने, छह महीने, साल भर, दस साल, अब वो चीज नहीं होनी चाहिए। उसके लिए आप बाधित हो, कमिटेड हो कि वो गलती अब मैं कभी भी दोबारा नहीं करूंगा, वरना आप पर ठप्पा लग जाएगा कि ये इंसान वो है। इतना आपको मजबूत बनना पड़ेगा, गलती की अब कोई गुंजाइश नहीं है। और जितना आप दूर जाते जाओगे, वो गलती नहीं हो रही, अच्छे आचरण के साथ जी रहे हो, अच्छे काम कर रहे हो, उतना ही आपकी इमेज धुंधली पड़ती जाएगी। साथ ही कुछ गलत किया है तो कुछ अच्छा कर दो, थोड़े से हेल्पफुल बन जाओ, थोड़ी सी लोगों की मदद कर दो, लोगों के साथ खड़े रहो, लोगों के काम आने लग जाओ, अपने आप पुरानी बात धुंधली पड़ जाएगी। पर समय देना है, निष्ठा के साथ उस बात को रिपीट नहीं होने देना, तब धीरे धीरे इमेज पलटेगी। दोस्तों हमारा अहम ना बहुत प्रबल होता है, अहंकार जो होता है, तो हमसे कुछ भी गलत हो गया, जाने अनजाने में हमारी बेइज्जती हो गई, एम्बेरसमेंट हो गई, हम खुद को डिफेंड करने में लग जाते हैं। अब मेरा एक ही मकसद है, दुनिया को गलत साबित करना, खुद को सही साबित करना। और कई बार हमें पता है हम गलत हैं, तो भी उल जलूल बातें करके, लड़ाई झगड़े करके खुद को सही साबित करेंगे। इससे आपकी इमेज और खराब होती चली जाएगी। तो आप कोई महंगे लॉयर नहीं हो जिसको झूठ बोलने के लिए पैसे दिए गए हैं। आपको आत्मरक्षा करनी, आत्म सुधार करना है, और इसके लिए सबसे जरूरी है अपने आप को माफ कर देना, एक्सेप्ट करना कि मेरे से गलती हुई है, लड़ाई नहीं करना, ईगो आगे नहीं लानी, एक्सेप्ट कर लेना है मुझसे गलती हुई है, गलत हुआ है, जैसे भी हुआ हो, जाने अनजाने में हुआ हो, मैं खुद को उसके लिए माफ करता हूं, सच्चे दिल से माफ करता हूं। वो मैं नहीं था, मुझसे हो गया, मैं खुद को सुधारूंगा, लंबा जीवन पड़ा है, सही राह पर चलूंगा। जिस क्षण आप अपने कृत्य के मालिक बन गए, मुझसे हुआ है, एक्सेप्ट कर लिया, खुद को माफ कर दिया, उसी क्षण से आप आगे बढ़ना शुरू हो जाओगे। जैसे एक बॉल टप्पा खाती है, जिस क्षण जमीन को छूती है उसी क्षण ऊपर चली जाती है। तो जमीन को छूना पड़ेगा, तभी आप वापस ऊपर जाओगे, तभी इंप्रूव करोगे, तभी आगे बढ़ोगे। डिफेंड करते रहोगे कोई भला नहीं होगा। दोस्तों आपकी जो पर्सनैलिटी है, व्यक्तित्व है, उसमें जो भी स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है, जो गलत चल रहा था, जो सही करना है, जो सुधारना है, जो वो हादसा हुआ, इंसिडेंट हुआ, बातें हुई, आपको अपने लिए एक प्लान बनाना है, एक विजन बनाना है कि ये ये चीजें मुझे सुधारनी है। और इसमें सबसे जरूरी है सुपरफिशियली ऑपरेट नहीं करना, ऊपर ऊपर से सब सही नहीं कर देना, गहराई के साथ मन में, सोच में बदलाव लाना है। इसको एक एग्जांपल देकर समझाता हूं। जैसे पहले आप बहुत मतलबी थे, सेल्फिश थे, आपने किसी के बहुत बुरे वक्त में उसको सहारा नहीं दिया, दुनिया ने आपकी खिल्ली उड़ाई, आपको जज करा। अब आपने डिसाइड कर लिया मैं दस लोगों की मदद कर दूंगा, मैं अच्छा बन जाऊंगा। नहीं बनोगे अच्छे। आपको यह फैसला करना है, अपनी सोच को बदलना है, खुद को एक बहुत ही हेल्पिंग व्यक्ति मानना है, लोगों की मदद करने वाला इंसान मानना है, लोगों की खुशियों में खुश होने वाला इंसान मानना है, किसी की मदद करके खुशी का एहसास करना है कि मैंने कुछ पाया है, कुछ करा है, मेरे जीवन का कोई मूल्य है। यह सोच मन में पैदा करनी है गहराई से, तब आप सही राह पर चल पाओगे, अपनी इमेज बदल पाओगे। जिस भी विषय में आपको अपने अंदर सुधार लाना है, गहराई से लाना है, सोच को बदलना है, ताकि वो सोच बदली रहे, आप निराश ना हो जाओ। पांच बार अलग काम कर लिया, निराश हो जाओगे, ये तो मैं हूं ही नहीं, कोई फायदा भी नहीं हो रहा, पीछे हट जाओगे। सोच बदल लोगे तो उसी राह पर चलते रहो। Thank you and all the best.